आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, question है the number of alcohol giving iodoform test among the following is. इसमें से आपको बताना है डिफरेंट alcohols में से कि कौन सा अल्कोहल आपका iodoform टेस्ट देता है। तो iodoform टेस्ट के लिए, iodoform टेस्ट के लिए हमें एक कॉन्सेप्ट याद रखना है कि फर्स्ट स्टेप जो होती है, first step of iodoform is oxidation of alcohol to ketone. First step आपकी होती है अल्कोहल की कीटोन में ऑक्सीडेशन। तो ऐसा जो भी अल्कोहल होगा जिससे कीटोन का फॉर्मेशन हो सके तो वो हो जाएगा आपका iodoform टेस्ट देता है, ठीक है। तो कौन से अल्कोहल, टू डिग्री अल्कोहल जितने भी होंगे उनका अगर ऑक्सीडेशन होगा तो वो क्या बनाएंगे, कीटोन बनाएंगे, ठीक है। तो इसका मतलब जितने भी टू डिग्री alcohols होंगे वो iodoform टेस्ट पॉजिटिव देंगे। उसके बाद फिर मैं एक एक्सेप्शन है वो बताती हूँ। सबसे पहले तो आप टू डिग्री अल्कोहल कौन-कौन से हैं वो देख लेते हैं। ये है आपका टू डिग्री अल्कोहल, एक कार्बन दूसरे दो अलग-अलग कार्बन से अटैच्ड है तो ये देगा iodoform टेस्ट। ये है वन डिग्री अल्कोहल, ये भी है वन डिग्री, ये भी है वन डिग्री, ये भी है वन डिग्री एंड यहाँ भी टू डिग्री अल्कोहल, तो ये भी देगा। यहाँ अगर हम देखें तो टू डिग्री अल्कोहल ये भी देगा। अगर इसका स्ट्रक्चर हम ड्रॉ करेंगे तो देखेंगे ये भी टू डिग्री अल्कोहल है, ये भी पॉजिटिव टेस्ट देगा। एंड इसका देखें तो थ्री स्ट्रक्चर, थ्री डिग्री है, ठीक है। एक कार्बन से तीन अलग-अलग कार्बन अटैच्ड हैं इसलिए थ्री डिग्री अल्कोहल है, सो ये नहीं देगा। उसके अलावा टू डिग्री अल्कोहल के अलावा एक एक्सेप्शन है कि जो C two H five O H है वो भी देता है पॉजिटिव iodoform टेस्ट, ओके। इसका मतलब ये जो है आपका C H three C H two O H ये भी आपका iodoform टेस्ट देगा। तो टोटल कितने हुए, वन टू थ्री फोर फाइव। तो इसमें पूछा है कितने अल्कोहल iodoform टेस्ट देंगे, तो आंसर हो जाएगा five alcohols will give iodoform test.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।